हेलो विद्यार्थियों, LV Classes की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में मैं आप सभी को यहाँ पर बोर्ड परीक्षा में पूछे गए कुछ न्यूमेरिकल जो है सॉल्व करवाऊंगा। तो इसमें ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन लिया गया है, क्वेश्चन है कि एक प्रेरक में धारा यहाँ पर दी गई है आई बराबर पाँच और इसके बाद दिया गया प्लस सोलह टी से व्यक्त की जाती है, जहाँ आई तथा टी क्रमशः एम्पियर व सेकंड में है, यानी कि धारा जो है वो एम्पियर में है और समय जो है वो सेकंड में है। प्रेरित विद्युत वाहक बल 10 मिली वोल्ट, यहाँ पर ध्यान दीजिए प्रेरित विद्युत वाहक बल जो है वो 10 मिली वोल्ट का है। ज्ञात कीजिए, यहाँ पर आपको ज्ञात करना है सबसे पहले तो स्वप्रेरकत्व, और दूसरा लिखा है यहाँ पर प्रेरक में टी बराबर एक सेकंड पर संचित ऊर्जा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर तो आपको दिया गया धारा, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं आई बराबर फाइव प्लस यहाँ पर हो जाएगा सोलह और इसके अलावा टी, इतना आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल दिया गया है, यानी कि ई बराबर दिया गया है दस मिली वोल्ट। यहाँ पर ध्यान दीजिए मिली वोल्ट है, अगर इसे आप वोल्ट में बदलेंगे तो दस गुणे मिली को बदलने के लिए गुणा किया जाएगा दस की घात माइनस तीन से, तो ये बदल जाएगा यहाँ पर वोल्ट में, इतना हो गया। अब इसमें पहला आपको ज्ञात करना है स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरकत्व को लिखते हैं एल से, इसका मान ज्ञात करना है। और दूसरा यहाँ पर ध्यान दीजिए संचित ऊर्जा ज्ञात करनी है, यानी कि यू का मान आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए जो आपको धारा दी गई है, यानी कि जो आई बराबर दिया गया है, यहाँ पर इसका हम लोग अवकलन करेंगे टी के सापेक्ष। ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है आई बराबर फाइव प्लस यहाँ पर दिया है सिक्सटीन टी, इतना आपको दिया गया है, इसका आप टी के सापेक्ष अवकलन करिए तो यहाँ पर हो जाएगा डी आई बटे डी टी बराबर फाइव का अवकलन होता है ज़ीरो और इसके अलावा टी का अवकलन वन हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा सोलह, यानी कि D I by D T बराबर कितना आ गया सोलह, ये इतना आ गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर पहला जो आपको ज्ञात करना है स्वप्रेरकत्व, तो सूत्र होता है एल बराबर ई और बटे में होता है डी आई बटे डी टी, ये सूत्र होता है। इसमें हम लोग मान रखेंगे तो एल बराबर ई, इसका मान ध्यान दीजिए ये दिया गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा दस गुणे दस की घात माइनस तीन बटे D I by D T, इसका मान यहाँ पर हो जाएगा सोलह, यानी कि एल बराबर, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर इससे अगर आप दो से चाहें तो कैंसिल कर सकते हैं, यानी कि दो पंचे दस और ये हो जाएगा दो अट्ठे सोलह, यानी कि पाँच बटे आठ गुणे दस की घात माइनस तीन, इतना हुआ। इसके बाद एल बराबर, अब आठ से जो है आपको इसको भाग करना है, तो जब आठ से आप यहाँ पर इसे भाग करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर पहले दशमलव लगा दीजिए तो यहाँ पर हो जाएगा पचास। अब आठ से जब भाग करेंगे तो आठ छंग अड़तालीस, यानी कि यहाँ पर कितना बच जाएगा दो। तो फिर जीरो लगाएंगे तो बीस हो जाएगा, यानी कि आठ दूनी सोलह, फिर आएगा चार, यानी कि आठ पंच चालीस। तो ये आ गया जीरो दशमलव छः दो पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन। ध्यान दीजिए इसे आप ऐसा लिख सकते हैं, दशमलव जो यहाँ पर दिया गया एक अंक दाईं तरफ लाइए, यानी कि एक अंक के बाद लगाइए छः दशमलव दो पाँच, तो ये दशमलव एक अंक आप इधर लाएं दाईं तरफ, तो घात जो है माइनस में बढ़ जाएगी। एक अंक लाएं तो यहाँ पर एक और माइनस में बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर माइनस तीन था, कितना हो जाएगा माइनस चार। तो यहाँ पर आ गया छः दशमलव दो पाँच गुणे दस की घात माइनस चार। यहाँ पर स्वप्रेरकत्व का मात्रक हो जाएगा हेनरी। तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर इसका सेकंड पॉइंट, जिसमें आपको यहाँ पर लिखा था, ध्यान दीजिए प्रेरक में टी बराबर वन सेकंड पर संचित ऊर्जा। अब आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है ऊर्जा, तो यहाँ पर आप लिखिए टी बराबर वन सेकंड पर धारा। तो पहले हम लोग टी बराबर एक सेकंड पर ज्ञात करेंगे धारा। तो धारा के लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा आई बराबर पाँच प्लस सोलह गुणे टी का मान रखिए यहाँ पर एक, तो यहाँ पर ये हो जाएगा पाँच और ये सोलह एक कम सोलह, सोलह और पाँच जब जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस एम्पियर। ये हो जाएगी धारा। तो अब धारा आपको पता चल गई। अब हम लोग ज्ञात करेंगे यहाँ पर ऊर्जा। तो सूत्र होता है यू बराबर हाफ एल आई स्क्वायर, ये सूत्र होता है। तो यू बराबर यहाँ पर हो जाएगा एक बट्टे दो गुणे एल का मान ध्यान दीजिए अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है, तो यहाँ पर हो जाएगा छः दशमलव दो पाँच गुणे दस की घात माइनस चार, फिर गुणे आई, इसका मान भी ज्ञात किया गया, तो यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस का होल स्क्वायर, इतना हो गया। इसके बाद u बराबर यहाँ पर आप लिखेंगे one upon two into six point two five into ten की पावर माइनस फोर। यहाँ पर ध्यान दीजिए इक्कीस का आप वर्ग करेंगे तो इक्कीस गुणे इक्कीस जो है होता है चार सौ इकतालीस, इतना आ जाएगा। अब u बराबर, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सिक्स पॉइंट टू फाइव का गुणा आप यहाँ पर चार सौ इकतालीस में करिए, जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो इसका मान लगभग आएगा यहाँ पर सत्ताईस छप्पन दशमलव दो पाँच बट्टे में हो जाएगा दो और गुणे में दिया गया है दस की घात माइनस चार, इस प्रकार से इतना हुआ। अब इसके बाद ध्यान दीजिए u बराबर जब दो से आप यहाँ पर इसे भाग करेंगे तो दो एक कम दो हो जाएगा, इसके बाद दो तिहाई छः हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए छः हुआ तो एक बच गया तो ये हो गया पंद्रह, यानी कि दो शत चौदह हो जाएगा। इसके बाद दो अट्ठे सोलह, फिर पॉइंट दो एक कम दो, इसके बाद दो दूनी चार, फिर दो पंचे दस, यानी कि जब दो से भाग करेंगे तो इतना आएगा और गुणे में ध्यान दीजिए दस की घात माइनस चार। तो अगर इसको आप मानक रूप में लिखेंगे तो u बराबर, मानक रूप में लिखने का मतलब ये दशमलव जो है ये एक अंक के बाद होना चाहिए, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए दशमलव लाएंगे तो वन पॉइंट थ्री इसको दो अंक तक शुद्ध कर दीजिए। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये अंक है आठ, जब इसे आप शुद्ध करेंगे तो जो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आठ है, यहाँ तक अगर आप शुद्ध करेंगे तो ये सात जो है कैसे बदल जाएगा, आठ में बदल जाएगा, क्योंकि इसके बाद वाला अंक जो है पाँच से बड़ा है और आपको बताया गया जब पाँच से बड़ा अंक होता है तो उसके पहले में एक जोड़ दिया जाता है शुद्ध करते समय। तो ये हो जाएगा एक दशमलव तीन आठ गुणे दस की घात, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दशमलव यहाँ पर था, यहाँ से एक दो तीन अंक जो है बाईं तरफ आया, तो यहाँ पर घात जो है प्लस में तीन बढ़ेगी, तो प्लस तीन कर देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस का वन, यानी कि ये हो गया एक दशमलव तीन आठ गुणे दस की घात माइनस एक जूल, ऐसा लिख सकते हैं। या फिर ध्यान दीजिए यहाँ पर माइनस एक है, ये दशमलव एक अंक और आगे ले आइए सीधे सीधे, तो यहाँ पर इसे आप ऐसा लिख दीजिए जीरो दशमलव वन थ्री एट, ऐसा भी लिख सकते हैं जूल, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है ट्रांसफार्मर का सिद्धांत समझाइए। तो ये सिद्धांत जो आपको पहले भी बताया जा चुका है, इसे आप लोग स्वयं तैयार करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए इसमें आगे न्यूमेरिकल जुड़ा हुआ है यहाँ पर कि एक आदर्श ट्रांसफार्मर के प्राथमिक एवं द्वितीयक कुंडलियों में फेरों की संख्या क्रमशः ध्यान दीजिए 1100 तथा 110 है। प्राथमिक कुंडली में सप्लाई वोल्टेज 220 वोल्ट है। यदि द्वितीय कुंडली से जुड़ा प्रतिरोध 220 ओम है तो प्राथमिक कुंडली द्वारा ली गई धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर प्राथमिक कुंडली द्वारा जो है ली गई धारा का मान आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर बताया गया था कि एक आदर्श ट्रांसफार्मर के प्राथमिक एवं द्वितीयक कुंडलियों में फेरों की संख्या है क्रमशः, यानी कि ये पहली कुंडली में फेरों की संख्या है और ये दूसरी कुंडली में। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इस प्रकार लिखिए यहाँ पर एन पी, प्राथमिक का मतलब प्राइमरी, तो पहली कुंडली में फेरों की संख्या है 1100, यहाँ पर हो जाएगा 1100। दूसरी कुंडली में दी गई है यानी कि सेकेंडरी से लिखिए आप एन एस, यहाँ पर ये हो जाएगा 110, ये हो गई यहाँ पर फेरों की संख्या। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर बताया गया था कि प्राथमिक कुंडली में सप्लाई वोल्टेज, प्राथमिक कुंडली में सप्लाई वोल्टेज आपको दिया गया है प्राथमिक के लिए प्राइमरी यानी कि वीपी बराबर यहाँ पर आपको दिया गया 220 वोल्ट, इतना हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा था कि यदि द्वितीय कुंडली से जुड़ा प्रतिरोध, यहाँ पर ये द्वितीय कुंडली से जुड़ा प्रतिरोध दिया गया जिसे हम लोग प्रतिबाधा बोल सकते हैं, यहाँ पर ये हो जाएगा जेड एस, एस का मतलब सेकेंडरी द्वितीय की बात हुई है, तो यहाँ पर हो जाएगा 220 ओम, इतना हो गया। बस इतना आपको समझना, पी का मतलब प्राइमरी, एस का मतलब सेकेंडरी यानी कि द्वितीयक। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले यहाँ पर आप ध्यान दीजिए ज्ञात क्या करना था आपको, प्राथमिक कुंडली द्वारा ली गई धारा, प्राथमिक कुंडली यानी कि I P आपको ज्ञात करना है। तो अब सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोग सूत्र प्रयोग करेंगे, आप यहाँ पर लिख सकते हैं चूंकि एन एस बटे एन पी बराबर होता है वी एस बटे वी पी, इतना होता है। तो अगर इसमें हम लोग मान रखें तो ध्यान दीजिए एन एस इसका मान दिया गया आपको 110, इसकी जगह पे हो जाएगा एन पी इसका भी मान दिया गया तो यहाँ पर हो जाएगा 1100 बराबर वी एस इसका मान आपको नहीं दिया गया है तो वी एस हो जाएगा बटे में वी पी इसका मान दिया गया है 220, इस प्रकार से इतना हुआ। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें अगर आप कैंसिल करें तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए ग्यारह एक कम ग्यारह, इसको कैंसिल करेंगे तो ग्यारह एक कम ग्यारह और ज़ीरो, यानी कि यहाँ पर आ गया एक बट्टे दस और इधर हो गया वी एस बट्टे में हो जाएगा दो सौ बीस, इस प्रकार से इतना हुआ। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कट जाएगा, बाईस का इधर गुणा हो जाएगा तो वी एस बराबर आ जाएगा यहाँ पर बाईस वोल्ट। तो ये द्वितीय कुंडली में यहाँ पर ध्यान दीजिए वोल्टेज आ गया, द्वितीय कुंडली का वोल्टेज हो गया यहाँ पर 22 वोल्ट। अब यहाँ पर हम लोग द्वितीय कुंडली में ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको वोल्टेज पता चल गया। तो अब ध्यान दीजिए पहले हम लोग द्वितीय कुंडली में प्रवाहित धारा ज्ञात करेंगे। तो अब इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखिए चूंकि सूत्र होता है वी एस बराबर I S into में हो जाएगा जेड एस, क्योंकि सूत्र होता है ध्यान दीजिए वी बराबर आई इंटू जेड, सूत्र होता है एस का मतलब यहाँ पर द्वितीय की बात हो रही है। अब इसमें हम लोग मान रखेंगे तो वी एस का मान यहाँ पर रखिए आप 22, आई एस इससे आपको ज्ञात करना है और जेड एस इसका मान ध्यान दीजिए दिया गया आपको 220, तो यहाँ पर हो जाएगा 220। इस प्रकार इतना हुआ। तो जब यहाँ से आप आई एस ज्ञात करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखिए आप आई एस बराबर ये इधर बट्टे में आ जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा 22 और बट्टे में हो जाएगा यहाँ पर 220। तो बाईस से कम बाईस और बाईस से जब इसको कैंसिल करेंगे तो बाईस दहम्मा दो सौ बीस, यानी कि ये मान आ गया यहाँ पर एक बट्टे दस। तो एक बट्टे दस को आप ऐसा लिख सकते हैं, दस से भाग करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो पॉइंट वन, धारा ज्ञात कर रहे थे इसलिए एम्पियर इतना हो गया। तो ये यहाँ पर द्वितीय कुंडली में धारा आ गई, हम लोगों को ज्ञात करना है प्राथमिक कुंडली में धारा। तो इसके लिए ध्यान दीजिए यहाँ पर अब आप लिखिए आदर्श ट्रांसफार्मर हेतु, आदर्श ट्रांसफार्मर हेतु, तो आदर्श ट्रांसफार्मर के लिए यहाँ पर प्रयोग किया जाएगा V P into I P और बराबर होगा V S into I S. इस प्रकार से यहाँ पर इसका प्रयोग किया जाएगा। तो वी पी इसका मान ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो वी पी है इसका मान आपको क्वेश्चन में दिया गया है 220, तो इसकी जगह मान रख दीजिए 220 गुणे आई पी, इसका मान आपको ज्ञात करना है। वी एस इसका मान ध्यान दीजिए ये दिया गया 22 वोल्ट, यहाँ पर हो जाएगा 22। आई एस का मान ज्ञात किया गया है 0.1 इतना। तो अब ध्यान दीजिए आप यहाँ पर से I P ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा 22 गुणे 0.1, ये बट्टे में आ जाएगा यहाँ पर 220 इस प्रकार से।
बाईस से कैंसिल करेंगे तो बाईस दहमा दो सौ बीस, यानी कि I P बराबर ज़ीरो पॉइंट वन बटे दस। तो I P बराबर अब दस से इसको भाग करेंगे तो दशमलव एक अंक और आगे आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। धारा ज्ञात कर रहे थे इसलिए एम्पियर, तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि एक ओम प्रतिरोध तथा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एक हेनरी प्रेरकत्व के श्रेणी परिपथ से 200 वोल्ट की प्रत्यावर्ती धारा लाइन जुड़ी है, जिसकी आवृत्ति 50 हर्ट्ज है। परिपथ की प्रतिघात ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया एक्स एल, प्रतिबाधा जेड तथा परिपथ में धारा आई के मान ज्ञात कीजिए। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले आपको ज्ञात क्या करना है, एक्स एल यानी कि प्रतिघात ज्ञात करना है, इसके अलावा प्रतिबाधा यानी कि जेड का मान ज्ञात करना है और धारा यानी कि आई का मान ज्ञात करना है। अब दिया क्या क्या गया है, सबसे पहले ध्यान दीजिए एक ओम प्रतिरोध यानी कि आर बराबर आपको यहाँ पर दिया गया है एक ओम। इसके बाद ध्यान दीजिए zero point zero one henry प्रेरकत्व यानी कि एल बराबर दिया गया zero point zero one henry, इतना दिया गया आपको। इसके अलावा ध्यान दीजिए 200 वोल्ट की प्रत्यावर्ती धारा, यहाँ पर ध्यान दीजिए 200 वोल्ट की जो है प्रत्यावर्ती धारा आपको दी गई है, यानी कि V बराबर आपको दिया गया है 200 वोल्ट और 50 हर्ट्ज आवृत्ति F बराबर दिया गया है 50 हर्ट्ज यानी कि एस जेड, इतना आपको दिया गया है। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले आपको ज्ञात करना है पर प्रतिघात, तो सूत्र ध्यान दीजिए, सूत्र होता है एक्स एल बराबर ओमेगा एल, ये सूत्र होता है। और ओमेगा आपको दिया नहीं गया है तो ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ, ये ओमेगा की जगह पे हो जाएगा और इंटू में हो जाएगा एल, इतना हो गया। अब इसमें आपको मान रखना है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार, इतना गुणे एफ आवृत्ति है इसका मान हो जाएगा पचास और एल इसका मान दिया गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। अब इसके बाद ध्यान दीजिए दो गुणे पचास करेंगे तो ये हो जाएगा सौ गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एक। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दशमलव दो अंक पे दिया गया, जब इस सौ में गुणा कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एक और एक का गुणा इसमें करेंगे तो ये आएगा तीन दशमलव एक चार, तो ये आ गया यहाँ पर प्रतिघात, इससे आप लिखेंगे यहाँ पर ओम से, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आपको दूसरा ज्ञात करना है प्रतिबाधा, प्रतिबाधा यानी कि जेड, सूत्र होता है जेड बराबर under root R square plus एक्स एल का होल स्क्वायर, इतना यहाँ पर सूत्र होता है। अब इसमें आप मान रखिए तो ध्यान दीजिए अंडर रूट आर का मान आपको दिया गया है एक ओम, तो यहाँ पर हो जाएगा एक का square plus X L, X L का मान यहाँ पर ज्ञात किया गया है तीन दशमलव एक चार का होल स्क्वायर, इतना हो जाएगा। इसके बाद अंडर रूट यहाँ पर ध्यान दीजिए एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आ जाएगा, और जब यहाँ पर तीन दशमलव एक चार का होल स्क्वायर करेंगे तो इसका मान आएगा नौ दशमलव आठ पाँच, लगभग इतना आ जाएगा। आप वर्क करके चेक करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो ऐड करने पर नौ एक दस हो जाएगा, तो दस दशमलव आठ पाँच इतना हो जाएगा। और जब इसका आप वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो लगभग तीन दशमलव दो नौ ये वर्गमूल आ जाएगा। यहाँ पर प्रतिबाधा ज्ञात कर रहे थे इसलिए ओम, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए तीसरा यहाँ पर ज्ञात करना है धारा का मान। तो अब यहाँ पर आप लिखिए परिपथ में धारा, परिपथ में धारा, तो सूत्र होता है आई बराबर वी बट्टे जेड। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर वी बट्टे जेड होता है, वी का मान आपको दिया गया है यहाँ पर हो जाएगा 200, जेड का मान हम लोगों ने ज्ञात किया है तो तीन दशमलव दो नौ इतना हो जाएगा। और जब इससे आप इसे भाग करेंगे तो लगभग इसका मान जो आएगा वो 60 आ जाएगा, यानी कि 60 एम्पियर, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक परिवर्ती संधारित्र को 200 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा गया है, यदि संधारित्र की धारिता 10 माइक्रोफैरेड से बदलकर 2 माइक्रोफैरेड कर दी जाए तो ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको वोल्टेज दिया गया है, यानी कि V बराबर आपको दिया गया है 200 वोल्ट। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर धारिता दी गई है 10 माइक्रोफैरेड से बदलकर 2 माइक्रोफैरेड, यानी कि C1 बराबर मान लेते हैं 10 माइक्रोफैरेड और C2 बराबर यहाँ पर हो जाएगा 2 माइक्रोफैरेड। अगर इस माइक्रोफैरेड को आप फैरेड में बदलेंगे तो ये हो जाएगा 10 गुणे दस की घात माइनस छः, माइक्रो को बदलने के लिए यहाँ पर 10 की घात माइनस छः से गुणा करेंगे तो ये फैरेड में आ जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर दो गुणे दस की घात माइनस छः से गुणा कर देंगे तो ये भी बदल जाएगा फैरेड में। तो यहाँ पर ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात करना है, यानी कि डेल्टा यू बराबर क्वेश्चन मार्क आप लिख सकते हैं। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखिए संधारित्र, संधारित्र की प्रारंभिक ऊर्जा, प्रारंभिक ऊर्जा इसको हम लोग मान लेते हैं you one से, सूत्र होता है हाफ सी वी स्क्वायर, प्रारंभिक है तो यहाँ पर हो जाएगा सी वन वी स्क्वायर. इसी प्रकार ध्यान दीजिए संधारित्र की यहाँ पर आप ध्यान दीजिए बाद में ऊर्जा, यानी कि जब परिवर्तन हो रहा है तो संधारित्र की यहाँ पर आप लिख सकते हैं बाद में ऊर्जा, इसको हम लोग मान लेते हैं you to से, ये हो जाएगा half C two V square, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जब आप ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात करेंगे, ऊर्जा में परिवर्तन, इससे हम लोग लिखेंगे डेल्टा यू से, तो यहाँ पर हो जाएगा U one minus U two, ये होगा इन दोनों का परिवर्तन। तो इसमें मान रखेंगे तो you one की जगह पे हो जाएगा half C one V square, U two की जगह पे हो जाएगा half C two V square. अब इन दोनों में ध्यान दीजिए एक बट्टे दो कॉमन है और इसके अलावा वी स्क्वायर कॉमन है, यहाँ पर आएगा C one minus C two. इसमें अगर मान रखेंगे तो वन बाई टू वी का मान आपको दिया गया है दो सौ, यहाँ पर हो जाएगा दो सौ का स्क्वायर। इसके बाद ध्यान दीजिए सी वन, इसका मान आप रखेंगे तो दस गुणे दस की घात माइनस छः, सी टू का मान आप रखेंगे तो दो गुणे दस की घात माइनस छः, तो यहाँ पर हो जाएगा एक बट्टे दो। इसका आप वर्ग करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो दूनी चार, इसके बाद एक दो तीन चार इतना आ जाएगा। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए दस से दो घटा देंगे तो ये आ जाएगा आठ गुणे दस की घात माइनस छः, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर दो से कैंसिल कर दें तो ये आ जाएगा दो चौको आठ। अब चार का इसमें गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा चार चौक सोलह, इसके बाद चार जीरो लग जाएंगे इस प्रकार से, और गुणे दस की घात यहाँ पर दिया गया है माइनस छः। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर अभी जो दशमलव दिया गया आपको, ये दशमलव जो है यहाँ पर लास्ट में होगा, यानी कि इस जगह पर। तो यहाँ पर ये जो दशमलव दिया गया है अगर इसको हम लोग चार अंक इस तरफ ले आए, यानी कि इसे ध्यान दीजिए इस प्रकार लिख दीजिए आप यहाँ पर सोलह दशमलव जीरो गुणे दस की घात ध्यान दीजिए एक दो तीन चार, तो यहाँ पर चार अंक इधर आया तो दस की घात चार हो जाएगा। इसके अलावा गुणे यहाँ पर दिया गया है दस की घात माइनस छः, तो ये आ जाएगा यहाँ पर सोलह दशमलव जीरो गुणे दस की घात माइनस छः से चार घटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का दो। यहाँ पर हम लोग ऊर्जा में परिवर्तन ज्ञात कर रहे थे तो यहाँ पर ये आएगा जूल में, तो ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। यानी कि आप बता सकते हैं कि संधारित्र की ऊर्जा जो है ये सोलह गुणे दस की घात माइनस दो जूल जो है कम हो जाएगी, इतना परिवर्तन होगा। ये आप लोग याद रखिएगा, ऊर्जा जो होगी वो सोलह दशमलव जीरो गुणे दस की घात माइनस जूल जो है कम हो जाएगी, ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि मुक्त इलेक्ट्रॉनों के एक अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं। तो यहाँ पर आपको अनुगमन वेग की परिभाषा लिखनी है, ये आपको पहले से बताया जा चुका है, तो इसे आप लोग स्वयं तैयार करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आगे इसमें न्यूमेरिकल जुड़ा हुआ है यहाँ पर कि एक मिलीमीटर व्यास के चांदी के एक तार में पचहत्तर मिनट में नब्बे कूलाम आवेश प्रवाहित होता है। यदि प्रति सेंटीमीटर क्यूब आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाँच दशमलव आठ गुणे दस की घात बाईस हो तो ज्ञात कीजिए वैद्युत धारा तथा इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक मिलीमीटर व्यास के ये दिया गया था और यहाँ पर लिखा था कि चांदी के एक तार में 75 मिनट में 90 कूलाम आवेश जो है प्रवाहित होता है। तो यहाँ पर आपको व्यास दिया गया, इसे आप लिखिए डी से, डी बराबर हो जाएगा यहाँ पर एक मिलीमीटर। अगर इसे आप मीटर में चेंज करेंगे तो एक गुणे मिलीमीटर को बदलने के लिए दस की घात माइनस तीन से गुणा करेंगे तो ये बदल जाएगा मीटर में। तो ये हो गया व्यास। इससे आप ज्ञात करेंगे त्रिज्या यानी कि आर. आर बराबर ज्ञात करने के लिए होगा डी बाई टू, यानी कि त्रिज्या जो है व्यास की आधी होती है, तो डी का मान है एक गुणे दस की घात माइनस तीन, तो दो से भाग कर दीजिए, तो ये यहाँ पर हो जाएगी त्रिज्या इतने मीटर। इसके अलावा आप ध्यान दीजिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या दी गई है, यानी कि एन बराबर five point eight into ten की पावर ट्वेंटी टू, ये यहाँ पर आपको जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या दी गई है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें लिखा था कि यदि प्रति सेंटीमीटर क्यूब आयतन में, यहाँ पर जो संख्या दी गई थी ये प्रति सेंटीमीटर क्यूब में है, प्रति सेंटीमीटर क्यूब, इससे आपको बदलना है मीटर क्यूब में। तो अब मीटर क्यूब में बदलने के लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखेंगे five point eight into ten की पावर ट्वेंटी टू, इतना तो दिया गया है। इससे आप यहाँ पर ध्यान दीजिए सेंटीमीटर क्यूब जो दिया गया है इससे मीटर क्यूब बदलने के लिए यहाँ पर दस की घात माइनस दो का होल क्यूब से भाग करेंगे तो ये बदल जाएगा मीटर क्यूब में, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये इतना आएगा five point eight into ten की पावर ट्वेंटी टू बट्टे में ध्यान दीजिए इसे आप ऐसा लिख सकते हैं दस की घात गुणा हो जाएगा तो माइनस का छः प्रति मीटर क्यूब। तो अब ध्यान दीजिए इसे आप ऐसा लिखिए यहाँ पर five point eight into ten की पावर जब ये ऊपर जाएगा तो प्लस में जाएगा तो बाईस और छः मिलके हो जाएगा अट्ठाईस प्रति मीटर क्यूब। ये हो गई यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा था पचहत्तर मिनट में नब्बे कूलाम, तो यहाँ पर पचहत्तर मिनट में नब्बे कूलाम यानी कि समय जो दिया गया टी बराबर यहाँ पर आप बता सकते हैं पचहत्तर मिनट। अगर इसको आप सेकंड में बदलेंगे तो पचहत्तर गुणे मिनट को सेकंड में बदलने के लिए साठ से गुणा करेंगे तो ये बदल जाएगा सेकंड में। ये हो गया समय। नब्बे कूलाम क्यू बराबर आपको दिया गया नब्बे कूलाम, ये हो गया आवेश। अब ध्यान दीजिए सबसे पहले आपको ज्ञात करनी थी वैद्युत धारा, तो सूत्र प्रयोग करेंगे आप आई बराबर क्यू बाई टी। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्यू आपको दिया गया नब्बे बटे में टी, टी का मान हो जाएगा पचहत्तर गुणे साठ, ये ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए अगर आप तीन से कैंसिल करेंगे तो तीन त्रिक का नौ, ये हो जाएगा तीन दूनी छः। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसके बाद ये आया तीन बट्टे में हो जाएगा पचहत्तर गुणे दो। अब इसके बाद अगर तीन से इसे कैंसिल करेंगे तो तीन एक कम तीन, यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन दूनी छः, तीन पच्चे पंद्रह, ये आएगा एक और बट्टे में हो जाएगा पच्चीस दूना पचास, यानी कि एक बटे पचास। और यहाँ पर ध्यान दीजिए अब आई बराबर जब पचास से एक को भाग करेंगे तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, लगभग इतना आ जाएगा। यहाँ पर धारा ज्ञात कर रहे थे इसलिए एम्पियर, तो ये यहाँ पर हो गई धारा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग ज्ञात करना है। तो अब इसके लिए ध्यान दीजिए सूत्र होता है वी डी बराबर आई बटे में होता है एन ई ए, ये सूत्र होता है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आई धारा, धारा का मान ध्यान दीजिए आपको दिया गया, लेकिन जो क्षेत्रफल है वो आपको नहीं दिया गया, तो इसे आप पहले ऐसा लिखिए आई बटे में हो जाएगा एन ई, क्षेत्रफल के लिए यहाँ पर आप प्रयोग करेंगे पाई आर स्क्वायर. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जब आप इसमें मान रखेंगे तो आई का मान ये ज्ञात किया गया है, यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू बटे, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए एन, इसका मान आपको ये दिया गया है, यहाँ पर आप लिखेंगे five point eight into ten की पावर ट्वेंटी एट। ई इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है यानी कि एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। पाई का मान हो जाएगा तीन दशमलव एक चार। आर का मान आपको ये दिया गया यानी कि इसे आप लिख सकते हैं दस की घात माइनस तीन बट्टे दो का होल स्क्वायर, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो दो गुणे, ध्यान दीजिए जब इसका वर्ग करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो दूनी चार बट्टे में और ये पलट के ऊपर आ जाएगा चार। इसके बाद बट्टे यहाँ पर दिया गया five point eight into ten की पावर यहाँ पर है अट्ठाईस, इसके बाद गुणे एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे यहाँ पर आ जाएगा दस की घात तीन दूनी छः यानी कि दस की घात माइनस छः, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दो अंक पर दशमलव दिया गया तो ये दशमलव से ये वाला दशमलव कट जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगर ये वाला दशमलव हम लोग काट दें तो यहाँ पर एक ज़ीरो बढ़ जाएगा, ये दशमलव काट दें तो यहाँ पर एक ज़ीरो और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर इसे हम लोग चार से कैंसिल करें तो चार एक कम चार फिर ज़ीरो लग जाएगा। इससे आप कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा चार चौक सोलह, फिर चार से आप अगर सौ को कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा पच्चीस, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर दो बचा तो दो एक कम दो, दो से इसे आप कैंसिल करिए दो दूनी चार, यहाँ पर एक बचेगा दो नवा अट्ठारह, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ऊपर बचा पच्चीस। इसके बाद ध्यान दीजिए बट्टे में यहाँ पर हो जाएगा उनतीस गुणे यहाँ पर हो जाएगा तीन सौ चौदह गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए ये उन्नीस और छः जुड़ जाएगा तो उन्नीस और छः यानी कि पच्चीस, तो दस की घात पच्चीस और अट्ठाईस से जब पच्चीस घटा देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दस की घात तीन, ये इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस बट्टे यहाँ पर तीन सौ चौदह और उनतीस का गुणा करेंगे तो लगभग यहाँ पर आएगा नौ हज़ार एक सौ छः गुणे दस की घात तीन। अब इससे जब आप इसको भाग करेंगे यानी कि पच्चीस को जब इससे भाग करेंगे तो इसका मान zero point zero zero two सेवन इंटू ये ऊपर जाएगा तो दस की घात माइनस तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसे जब शुद्ध करेंगे तो ये दशमलव एक अंक के बाद होना चाहिए, यानी कि इस जगह पर होना चाहिए। तो इसे लिखिए आप दो दशमलव सात, एक दो तीन अंक आगे गया है तो गुणे दस की घात माइनस तीन था, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का छः, इतना आ जाएगा। यहाँ पर हम लोग वेग ज्ञात कर रहे थे इसलिए मीटर प्रति सेकंड, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि नीचे दिए गए विद्युत परिपथ में ज्ञात कीजिए। सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रत्येक संधारित्र में संग्रहित आवेश, यहाँ पर जो संधारित्र दिए गए हैं इनमें संग्रहित आवेश ज्ञात करना है। और दूसरा यहाँ पर है कि बिंदु ए तथा बी के बीच विभवांतर, यानी कि इस बिंदु और इस बिंदु के बीच का आपको विभवांतर ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप ज्ञात करेंगे परिपथ में प्रवाहित धारा। तो यहाँ पर आप लिखिए परिपथ में धारा। तो धारा ज्ञात करने के लिए सूत्र होता है I बराबर ई बटे आर. अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो आर है यहाँ पर दो प्रतिरोध आपको दिए गए हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दो और एक ये सेल के साथ जुड़ा हुआ है यहाँ पर, तो इसका मतलब तीन प्रतिरोध है और तीनों का क्रम जो होगा वो यहाँ पर ध्यान दीजिए इस प्रकार से यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तो तीनों का क्रम श्रेणी होगा। और श्रेणी क्रम में जुड़े होने का मतलब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप धारा ज्ञात करेंगे तो आई बराबर ई का मान तो आप यहाँ से रख दीजिए बारह बटे, जब प्रतिरोध का मान रखेंगे तो यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध रखना है, यानी कि तीनों का तुल्य प्रतिरोध, तो ये हो जाएगा तीन प्लस छः और प्लस ये दिया गया है एक, इस प्रकार से। तो इसका मतलब ये आएगा बारह बटे में हो जाएगा छः तीन नौ और एक दस, इतना। और जब दस से बारह को भाग करेंगे तो ये आ जाएगा एक दशमलव दो एम्पियर। तो ये तो आ गई परिपथ में प्रवाहित धारा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए संधारित्र जुड़े हैं, ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लिखिए यहाँ पर संधारित्रों, संधारित्रों श्रेणी क्रम। तो अब ध्यान दीजिए संधारित्रों के श्रेणी क्रम के लिए यहाँ पर सूत्र यूज किया जाएगा वन अपान सी बराबर one upon C one plus one upon C two. अब इसमें जब मान रखेंगे तो वन बाई सी बराबर वन अपान सी वन का मान ध्यान दीजिए एक माइक्रोफैरेड है तो एक आ जाएगा, वन बटे सी टू का मान दो माइक्रोफैरेड यहाँ पर दो आ जाएगा। इसका हम लोग लासा लेंगे तो दो एक कम दो, इधर गुणा करिए तो दो एक कम दो हो जाएगा और ये एक एक कम एक हो जाएगा, यानी कि दो एक तीन बटे दो इतना आया। तो ये मान वन बाई सी का है, तो जब सी ज्ञात करेंगे तो ये आएगा फिर दो बटे तीन माइक्रोफैरेड। तो दो बटे तीन माइक्रोफैरेड है, अगर इसे फैरेड में बदलेंगे तो ये हो जाएगा दो बटे तीन, माइक्रो को बदलने के लिए दस की घात माइनस छः से गुणा किया जाएगा तो ये बदल जाएगा फैरेड में, इतना हो गया। तो अब यहाँ पर आप लिखिए इसमें संधारित्रों के, संधारित्रों के संयोजन संयोजन के सिरों पर विभवांतर, सिरों पर विभवांतर। तो विभवांतर ज्ञात करने के लिए आप सूत्र प्रयोग करिए V बराबर E माइनस आई आर, इस सूत्र का यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे। तो अब इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर अब सबसे पहले यहाँ पर V बराबर E माइनस आई आर, तो यहाँ पर हो जाएगा V बराबर E, इसका मान आपको दिया गया है बारह क्वेश्चन में, तो यहाँ पर हो जाएगा बारह। इसके बाद माइनस आई, आई का मान आपने ज्ञात किया है तो यहाँ पर हो जाएगा one point two into R. यहाँ पर स्मॉल are दिया गया, स्मॉल are होता है आपका आंतरिक प्रतिरोध, यानी कि जो सेल के साथ जुड़ा होता है ये वाला प्रतिरोध आपका होगा आंतरिक प्रतिरोध। तो यहाँ पर हो जाएगा एक, तो V बराबर बारह माइनस यहाँ पर ध्यान इसका गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा एक दशमलव दो। तो V बराबर बारह से जब एक दशमलव दो घटाएंगे आप तो यहाँ पर इसका मान फिर आ जाएगा दस दशमलव आठ वोल्ट। तो ये यहाँ पर आ गया विभवांतर। अब यहाँ पर हम लोग ज्ञात करेंगे प्रत्येक संधारित्र में संग्रहित आवेश। तो यहाँ पर आप लिखिए प्रत्येक संधारित्र में, में संग्रहित आवेश, संग्रहित आवेश। तो अब इसके लिए ध्यान सूत्र यूज करिए Q बराबर सी वी. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए C यानी कि इसका मान लोगों ने ज्ञात किया था, ये यहाँ पर रखेंगे दो बट्टे तीन गुणे दस की घात माइनस छः गुणे वी, वी का मान ये ज्ञात किया गया है यानी कि दस दशमलव आठ इतना। अब ध्यान दीजिए इससे जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो अट्ठे सोलह, इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर सोलह है, यहाँ पर हो जाएगा जीरो था तो यहाँ पर एक आ जाएगा, फिर दो एक कम दो, एक अंक पर दशमलव लग जाएगा, बट्टे में आ जाएगा तीन और गुणे दस की घात माइनस छः, तीन से जब भाग करेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस दशमलव तीन दूनी छः गुणे दस की घात माइनस छः, तो ये आया सात दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस छः कूलाम। तो ये यहाँ पर जो है संग्रहित आवेश हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे ज्ञात करेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए सेकेंड नंबर, यहाँ पर लिखा था बिंदु ए तथा बी के बीच विभवांतर ज्ञात कीजिए। तो अब विभवांतर ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए सबसे पहले यहाँ पर जो संधारित्र दिया गया था ये है एक माइक्रोफैराड, तो यहाँ पर आप लिखिए एक माइक्रोफैराड के संधारित्र के लिए, के संधारित्र के लिए, इसके लिए ध्यान दीजिए वी ए माइनस वी बराबर आप प्रयोग करिए क्यू बटे सी वन, क्योंकि हम लोग यहाँ पर इस संधारित्र के लिए यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा, फिर ध्यान दीजिए यहाँ पर आप मान रखिए क्यू, इसका मान ध्यान दीजिए जो आवेश अभी ज्ञात किया आपने ये वाला मान रखना है सात दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस छः बटे यहाँ पर दिया गया सी वन, सी वन का मान रखिए तो एक माइक्रोफैराड है, यानी कि एक गुणे दस की घात माइनस छः इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब यहाँ पर आएगा सात दशमलव दो वोल्ट, ये इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये हम लोगों ने एक माइक्रोफैराड संधारित्र के लिए ज्ञात किया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसके साथ जो प्रतिरोध जुड़ा हुआ है इधर तीन ओम का, तो यहाँ पर अब आप लिखिए तीन ओम के प्रतिरोध के लिए, प्रतिरोध के लिए इसके लिए ध्यान दीजिए इसके साथ बिंदु बी है, तो यहाँ पर अब लिखिए आप वी बी माइनस वी इतना लिखेंगे और बराबर हो जाएगा आई इंटू आर वन. तो अब ध्यान दीजिए आई इसका मान आपको पता है हम लोगों ने पहले ही ज्ञात किया था, तो यहाँ पर हो जाएगा one point two into R one, यानी कि पहला प्रतिरोध जो दिया गया यहाँ पर हो जाएगा तीन, इसका गुणा करेंगे तो बारह तेईस छत्तीस यानी कि तीन दशमलव छः वोल्ट इतना आ गया। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये मान ज्ञात हुआ वी बी माइनस वी का, और यहाँ पर हम लोगों ने ज्ञात किया था वी ए माइनस वी का। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर अगर हम लोग इन दोनों को घटा दें तो यहाँ पर जो आया था वी ए माइनस वी, यहाँ पर आप लिखिए वी ए माइनस वी इतना हो जाएगा, फिर माइनस दूसरा वाला घटा दीजिए वी बी माइनस वी इतना हुआ। इसका मान ध्यान दीजिए सात दशमलव दो था, तो यहाँ पर हो जाएगा सात दशमलव दो माइनस इसका मान हो जाएगा तीन दशमलव छः इतना हुआ। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा V A minus V minus bracket खुलेगा तो यहाँ पर वी बी ये प्लस हो जाएगा और बराबर सात दशमलव दो से तीन दशमलव छः घटाएंगे तो यहाँ पर आएगा तीन दशमलव छः। अब इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर वी से we cut जाएगा, यानी कि ये आएगा V A minus V B बराबर तीन दशमलव छः वोल्ट, ये आंसर हो जाएगा, यानी कि ए और बी के बीच का विभवांतर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।